जम्मू कश्मीर के राजौरी में एक आर्मी यूनिट में हैरान करने वाली घटना सामने आई। एक मेजर ने अपनी ही यूनिट के अधिकारियों और जवानों पर कथित तौर पर फायरिंग की। फायरिंग में पाँच जवान घायल हुए हैं। घायलों में 48 आरआर के commanding officer, second in command और यूनिट के मेडिकल ऑफिसर शामिल हैं। सेना ने इस घटना पर एक ट्वीट भी किया। आधिकारिक बयान फ़िलहाल सामने नहीं आया है। ट्वीट में भारतीय सेना ने लिखा है कि एक grenade हादसे में सेना का एक अधिकारी घायल हो गया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि मेजर व्यक्तिगत समस्याओं का सामना कर रहा था। और हमारे सहयोगी प्रदीप दत्ता इस वक्त हमारे साथ लाइव हैं। प्रदीप, आपसे जानना चाहेंगे कि हालाँकि सेना की तरफ़ से ट्वीट किया गया, आधिकारिक बयान उस हिसाब से सामने नहीं आया। फ़िलहाल ये जो घायल हुए थे अधिकारी, उनकी हालत भी स्थिर बताई जा रही है और क्या कुछ अपडेट है?
देखिए, बिल्कुल आपने सही कहा कि ये जो घटना है थाना मंडी में एक आर्मी यूनिट है 48 राष्ट्रीय राइफल, उसमें ये घटी है और ये बड़ी हैरान परेशान और चौंकाने वाली घटना है, क्योंकि अक्सर हमने देखा है कि फौज को दुश्मन के साथ लड़ते हुए ये पहली बार हुआ होगा कि अपने ही सहयोगियों पर फायरिंग किसी मेजर ने करी होगी। और ये मेजर बताया जाता है कि इसने फायरिंग की, उसके बाद इसने grenade भी दागा, जिसकी वजह से जो 48 राष्ट्रीय राइफल का commanding officer था, सेकंड इन कमांड था और रेजिमेंटल मेडिकल ऑफिसर था, वो भी जख्मी हो जाता है और पाँच के करीब अधिकारी जो है जख्मी हुए और जिनकी हालत बिल्कुल स्टेबल बताई जाती है, अभी उनका इलाज चल रहा है। और ये उसके बाद इस ऑफिसर को, मेजर को पकड़ा गया है और इन्वेस्टिगेशन जारी है। जहां तक आर्मी का सवाल है तो आर्मी ने एक ट्वीट करते हुए बताया कि ये एक grenade एक्सीडेंट था जिसमें एक सीनियर अधिकारी इंजर्ड होता है और उसकी हालत स्टेबल बताई जाती है और इसमें इन्वेस्टिगेशन की जा रही है कि किस वजह से ये जो grenade का एक्सीडेंटल हादसा हुआ है तो क्यों क्यों हुआ है। लेकिन ये हैरान परेशान होने वाली बात इसलिए भी है क्योंकि अक्सर हमने कभी ऐसा नहीं सुना गया है कि कोई आर्मी का अफसर अपने ही लोगों पर फायरिंग करे।
बिल्कुल।
अभी इसकी जांच हो रही है, लगता है कि व्यक्तिगत कोई प्रॉब्लम थी, क्या था, उसमें पूरी तरह से जांच होगी, कोर्ट ऑफ इंक्वायरी ऑर्डर कर दी गई है। इस मसले को, मामले को पूरी तरह से इन्वेस्टिगेट किया जाएगा, जाना जाएगा कि क्या बेसिकली क्या हुआ था, किस वजह से ऐसी घटना वहां पे घटी।